इस्राइल की प्रधान मंत्री बेंजमिन नियत्याहु ने कबजे वाले पश्मितर पर यहूदी बस्तियों को मजबूत करने की योजना के साथ साथ फिलिस्तीनियों के खिलाफ कई डंडात्मा कदमों की खोशना की है उन्होंने गोलाबारी की दो घटनाओं में साथ इस्राइलों के मारे जाने और पांच अन्ने के घाय होने के बाद ये कदम उठाया न्यतिनाहु ने इस्राइली नागरिकों के लिए बंदोग परमिच में तेजी लाने और अवैद हत्यार इखटा करने के प्रियासों को आगे बढ़ाने का बादा किया है उन्होंने कहा कि आतंगवाद का समर्थन करने वालों से अत्रिक्त कीमत वसूलने के लिए संदिक्दों के घरों को सील कर जमी दोस कर दिया जाएगा उनके कारले ने बाद में कहा कि हमलावरों के परिवारों के लिए समाजिक सुरक्षाल लाब भी रद कर दिये जाएंगे शनिवार के उनकी इस घोश्रा के बाद अमेरिकी विदेश मंत्री आंटी ब्लिंकन की अगले सप्ता की यात्रा पर संशे के बादल मन्ड़ाने लगे हैं तथा इस शेत्र में तनाव और बढ़ने की आशंका पैदा हो गई है जन्वरी 2023 हाल गे वर्षों में पश्मिक टट और पूर्वी यरुशलम में सबसे खूरी महिनों में से एक रहा सुरक्षा मामलों पर नेतिनाहुई की मंत्री मंडल समीती ने गोली बारी की दो घटनाओं के मदे नज़र सरकार के दंडात्मा कदमों को मनसूरी दी है इनमें से एक हमला शुक्रवार रात को हुआ था जब पूर्वी यरुशलम के एक उपासना स्थल के बाहर गोली बारी में साथ लोगों की जान चली गई थी नितनाहू के कारले ने बताय कि समीती ने हमलावरों के मकानों को धुष करने से पहले उन्हें सील करने को मनसूरी थी सरकार ने हमलावरों के परिवारों को हासिल सामाजिक सुरक्षा स्वास्त लाव रद करने इस्राइलों के लिए हत्यार प्राप्ट करने के फ्रक्रिया को आसान बनाने तथा अवैद हत्यारों को जब्ट करने के प्रयासों में तेजी लाने की भी योचना बनाई है अमेरिका ने इस्राइल के सकदमों पर फिरहाल कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है अमार्का के बाइडन प्रशासन ने गोली बारे की निंदा की लेकिन वही पूरवी यरुशलम और पश्रवी टट पर यहूदी बस्तों के निर्मार के खलाफ है